कंपनी जितनी स्मार्ट हो गई कि उन्होंने सोचा मोबाइल के अंदर जितनी चीजें डालते जाएं आदमी का जीवन आसान होता जाएगा। इसको बोलते हैं डिसरप्शन। पहले मोबाइल का इस्तेमाल फोन पे बात करने के लिए किया जाता था, अभी आप देखते जाइए। 1996 में वॉच और कैलेंडर पहली बार डाला गया। उसके बाद 2002 के अंदर पहला कैमरा फोन आया 0.3 मेगापिक्सल का। इवॉल्व होता रहा, ब्लैकबेरी ने ईमेल भी डाल दिया। 2005 में पहला वॉकमैन फोन आया जिसने म्यूजिक और एफएम को समाप्त कर दिया। 2008 में स्मार्टफोन आने लगे जो कि internet, reading newspaper, watching TV सब चीजों को हिला दिया। आज आपके मोबाइल फोन में घड़ी, calendar, music, radio, FM, movies, TV, games, calculator, booking, banking, shopping, web browsing, email, wallet, maps and navigation, alarm clock, health monitoring, newspaper, camera, file manager, torch. इन्होंने सोचा इसी मोबाइल फोन के अंदर सब कुछ डालते जाओ, एक एक करके आदमी का जीवन बड़ा आसान कर दो। अभी इतना ही नहीं है, एंड्रॉइड के साथ रोज हजारों नई मोबाइल एप्लीकेशन बन रही हैं आपके जीवन को आसान करने के लिए। 2030 तक 80% इंडस्ट्रीज को डिसरप्ट कर देंगे ये software. Amazon, Flipkart, Ola, Uber, Airbnb, Paytm, ये सब क्या है? ये खाली सॉफ्टवेयर ही तो हैं जिन्होंने आज धंधा करने के तरीके को बदल दिया है। आज से 20 साल के बाद आपकी जो करंट स्किल सेट है ये पूरा ऑब्सोलीट हो चुका होगा। 80% जॉब्स एकदम बदल चुकी होंगी, नए प्रकार की जॉब्स आ चुकी होंगी। आज जो स्कूल में पढ़ाया जा रहा है, आज से 30 साल के बाद वो किसी काम का नहीं होगा। टू स्कैनर और प्रिंटर के बारे में आपने, मैंने, सबने सुना है। फोटोकॉपी आपने कराई, कलर प्रिंट आउट आपने कराया, सब जानते हैं। लेकिन थ्री स्कैनर प्रिंटर दुनिया में वो तूफान लाने वाले हैं जो किसी को समझ में नहीं आएगा। ये थ्री स्कैनर प्रिंटर क्या होता है? टू मतलब टू डायमेंशन, थ्री मतलब थ्री डायमेंशन, टू डायमेंशन मतलब स्ट्रेट पेपर, थ्री डायमेंशन मतलब जैसे एक बॉल, उसको इधर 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 कहीं से भी छू सकते हैं। आजकल बड़ी बड़ी मशीन्स आ गई हैं प्रिंटिंग की जिसमें बीच में स्पेस होता है और वहां पे आप ऑब्जेक्ट को डालो, ऊपर से वो स्कैन कर लेगा पूरा चारों तरफ से ऑब्जेक्ट को हर तरफ से स्कैन करके अंदर, उसको बोलते हैं एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग। कमाल हो गया साहब, आपकी बुद्धि चकरा जाएगी। आज हर चीज की थ्री प्रिंटिंग हो रही है। आज हवाई जहाज से लेकर के, एक छोटी बॉल से लेके, एक ईंट से लेके, एक बिल्डिंग से लेके, आपके पांव के जूते से लेके आपकी चम्मच तक हर चीज प्रिंट हो सकती है। एक इंसान को भी प्रिंट किया जा सकता है। जीवित नहीं होगा, ऑफ कोर्स वो इंसान जीवित नहीं होगा, लेकिन हूबहू एकदम वही इंसान खड़ा हो सकता है। Health care, manufacturing, automotive, aerospace, construction, ये सब तो ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहे हैं आज थ्री प्रिंटिंग का। आपको जान के बुद्धि चकरा जाएगी, चाइना के अंदर एक कंपनी ने एक दिन में 10 बिल्डिंग थ्री से एक्चुअली खड़ी कर दी। हो सकता है आप में लोगों को विश्वास ना हो रहा हो, ना हो तो गूगल पे जाके सर्च कर लेना एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है। रिसेंटली दुबई के अंदर एक कॉर्पोरेट ऑफिस पूरा का पूरा बिल्डिंग, कई माले की मंजिलों की बिल्डिंग खड़ी कर दी थ्री प्रिंटिंग के माध्यम से। थ्री प्रिंटिंग बहुत पैसा बचाएगा, बहुत समय बचाएगा। एक कॉर्पोरेट ऑफिस खड़े करने में सालों लग सकते थे। ऑफ कोर्स आज प्रिंटिंग मशीन थोड़ी महंगी है, लेकिन आज से चार साल पहले या तीन साल या दो साल पहले के मुकाबले रोज सस्ती।